हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं यूरोपीय पुनर्जागरण के बारे में। ठीक है, यूरोप में जो पुनर्जागरण हुआ था उसी के बारे में हम लोग इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। और इस वीडियो में हम लोग जो है जानेंगे कि punarjagran kya hai, ठीक है, पुनर्जागरण किस तरह से जो है उत्पन्न हुआ, पुनर्जागरण कैसे धीरे-धीरे आगे बढ़ा, ठीक है, किस तरह से हुआ, उसकी पृष्ठभूमि के बारे में जानेंगे। फिर हम लोग जानेंगे punarjagran ka arth क्या होता है, ठीक है, punarjagran ki paribhasha क्या है, punarjagran ka kal क्या है, मतलब पुनर्जागरण कब से कब तक चला, ठीक है, फिर punarjagran ki shuruaat कैसे हुई, ठीक है, punarjagran ke karan क्या है, ठीक है, किस कारण से पुनर्जा-, जो है पुनर्जागरण की उत्पत्ति हुई, पुनर्जागरण का विकास कैसे हुआ, ठीक है। फिर है पुनर्जागरण की विशेषताएं के बारे में भी हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। तो ये सभी टॉपिक्स पर हम लोग आज के वीडियो में चर्चा करने वाले हैं और एक एक करके जानेंगे, बहुत ही अच्छे तरीके से समझेंगे, ठीक है। तो वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा, छोड़ करके वीडियो चला जाइएगा तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा, ठीक है, इसलिए लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अच्छे से समझने का प्रयास कीजिएगा। चलिए हम लोग वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले जानेंगे हम लोग पुनर्जागरण की जो पृष्ठभूमि है, <clears throat> ठीक है, जो यूरोपीय पुनर्जागरण के पृष्ठभूमि क्या है, मतलब कहाँ से, आधार क्या है, ठीक है, पुनर्जागरण की उत्पत्ति का आधार क्या है, किस कारण से जो है पुनर्जागरण की उत्पत्ति हुई, कहाँ से उत्पत्ति हुई, कैसे उसकी शुरुआत हुई, ठीक है। देखिए, इतिहासकारों के बीच इतिहास के कालखंडों को लेकर आमतौर पर विवाद रहा है। इतिहासकार जो लोग होते हैं वो मतलब जो मान लीजिए कि एक ये इतिहासकार है, ये इतिहासकार है, ये इतिहासकार है, तो लगभग सब जो इतिहासकार लोग होते हैं ना, वो मतलब अपने अपने सिद्धांतों को साबित करने में रहते हैं, ठीक है, अपने अपने विचारों को सही साबित करने में रहते हैं। तो कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, पुनर्जागरण जो है 1400 से 1600 ईस्वी के बीच चला, ठीक है, और कुछ कोई इतिहासकार कहता है कि नहीं, ये 1500 से 1700 तक चला, कोई कहता है कि नहीं, ये 1200 से 1300 ईस्वी तक चला। तो इस तरह से जो है मतलब समय के बीच में जो है मतलब समय के लिए, ठीक है, कालखंडों को लेकर, मतलब समय को लेकर, ठीक है।
आ, विवाद चलते रहता है इतिहासकारों के बीच में, ठीक है। तो इसी से जो कॉमन होता है या आ, मतलब जो आ, कालखंड जो मतलब बहुत सारे लोग सहमति होती है जिस कालखंड पर, उसी को जो है सही मान लिया जाता है। तो इतिहासकारों के बीच जो है सामान्य रूप से, ठीक है, सामान्य रूप से इस विषय पर कोई सहमति नहीं है कि कौन सी घटना या तारीख आधुनिक इतिहास और मध्यकालीन इतिहास से अलग करती है। फिर भी इतिहासकार जो है साधारणतः इस बात पर सहमत है कि चौदहवीं शताब्दी से सोलहवीं शताब्दी तक, ठीक है, चौदहवीं शताब्दी से सोलहवीं शताब्दी तक यूरोप के राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक ढांचे में कुछ ऐसे परिवर्तन देखता रहा जिन्हें हम आधुनिक काल का प्रारंभ करने वाला काल कह सकते हैं। इतिहासकार लोग मानते हैं, ठीक है, मानते हैं कि चौदहवीं शताब्दी से लेकर सोलहवीं शताब्दी के बीच में कुछ ऐसा हुआ यूरोप में, ठीक है, यूरोप की राजनीति में, वहाँ के समाज में या आर्थिक ढांचे में कुछ ऐसा हुआ जिससे कि वहाँ के लोग जो है धीरे धीरे आधुनिक समय की ओर बढ़ने लगे, ठीक है, आधुनिक समय की ओर बढ़ने लगे। तो उसी को कहा गया है पुनर्जागरण काल, ठीक है। तो पुनर्जागरण काल जो है कब से कब तक चला? तो इतिहासकारों का मानना है कि चौदहवीं शताब्दी से लेकर सोलहवीं शताब्दी तक, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यूरोप का मध्यकाल। यूरोप का मध्यकाल प्राचीन रोम और यूनान की समृद्ध संस्कृति की विलुप्ति का काल था। यूरोप का मध्य प्राचीन काल क्या था? तो रोम और यूनान की समृद्ध संस्कृति की विलुप्ति का काल था। मध्यकाल में यूरोप में रोम और यूनान की जो संस्कृति थी वो धीरे धीरे विलुप्त होती जा रही थी। इस काल में मनुष्य के मस्तिष्क पर रूढ़िवादी चर्च का आवरण छा गया। इस समय में क्या हुआ कि जो चर्च लोग थे, ठीक है, चर्च जो थे और उनके जो उसके जो पोप थे, ठीक है, जैसे मंदिर आप लोग देखे होंगे कि मंदिर में जो है पुजारी होते हैं, ठीक है, मंदिर में पुजारी लोग होते हैं, वैसे ही चर्च में पोप लोग होते हैं, ठीक है, चर्च में पोप होते हैं। तो धीरे धीरे जो है उस समय पर चर्च का आवरण धीरे धीरे लोगों के जो है चर्च का मतलब क्या कहें कि रूढ़िवादी फैलने लगा, ठीक है, रूढ़िवाद फैलने लगा लोगों के बीच। रूढ़िवाद का मतलब होता है कि किसी के प्रति आस्था रखना, ठीक है, किसी के प्रति हम आस्था रखते हैं तो कहा हम कहते हैं कि हम रूढ़िवादी हैं, ठीक है। तो किसी के प्रति अगर आस्था रखा जाता है तो उसको कहा जाता है रूढ़िवाद। तो लोग जो थे धीरे धीरे चर्च के प्रति, उसके पोप के प्रति आस्था रखने लगे धीरे धीरे, ठीक है, उस पर विश्वास करने लगे, भरोसा रखने लगे। और ठीक है, भरोसा रखने लगे। आ, तो इसी से धीरे धीरे जो है रूढ़िवाद बढ़ने लगा, ठीक है, और चर्च धीरे धीरे जो है लोगों के बीच में छाने लगा, लोगों के ऊपर जो है एक आवरण बना लिया चर्च, ठीक है। जो पोप कहता था, चर्च के जो पोप थे जो कहते थे वही होता था, ठीक है, वही होता था। वो मतलब एक तरह से अपनी राजनीति चलाते थे, ठीक है, एक तरह से वो अपनी राजनीति चलाते थे, ठीक है। तो अगर कुछ भी समस्या होता था लोगों को तो वो कोर्ट में या कहीं पर नहीं जाते, वो डायरेक्टली चर्च में ही जाते और वहीं के पोप फैसला करते थे। तो पोप लोग जो थे वही लोग जो है आ, समस्या का समाधान करते थे। तो ऐसे तो चलता था, ठीक है, शुरुआत में सब ऐसे ही चलता था, लेकिन एक समय ऐसा आ गया, ठीक है, एक समय ऐसा आ गया कि जब पोप लोग धीरे धीरे लोगों के जो है लोगों के ऊपर अत्याचार करने लगे, ठीक है, जैसे उनके ज़मीनों को कब्जा करना, क्योंकि लोग जो थे अब चर्च को ज़्यादा मानते थे, ठीक है, चर्च पर आस्था ज़्यादा रखते थे, पोप पर ज़्यादा भरोसा रखते थे, तो पोप इसी का फ़ायदा उठाने लगे, ठीक है, और इसी के चलते जन्म हुआ पुनर्जागरण का, ठीक है, धर्म सुधार आंदोलन का। तो चलिए आगे बात करेंगे फिर हम लोग। परंतु मध्यकाल के अंत के आसपास कुछ ऐसी परिस्थितियां पैदा हुई जिससे मानव की मनोदशा में चेतना का उदय हुआ, ठीक है, मानव के मस्तिष्क में धीरे धीरे चेतना का उदय हुआ। वो लोग समझने लगे कि अब पोप और चर्च को मानने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है, उसके प्रति आस्था रखने से कोई फ़ायदा नहीं है, अब हमें जो है अपने अनुसार जो है अपना जीवन जीना होगा। तो इस काल में पुनः उन आदर्शों तथा मूल्यों को महत्व दिया जाने लगा जो मध्यकाल में नगण्य समझे जाने लगे थे।
जैसे लौकिक जगत के प्रति आस्था, मानववाद का विकास, रूढ़िवादिता की जगह तर्क को महत्ता देना, ठीक है, और इस नव चेतना को ही कहा गया पुनर्जागरण। मतलब लोग धीरे धीरे अब समझने लगे कि अब चर्च के प्रति आस्था रख के कोई फ़ायदा नहीं है, इस दुनिया में जो है जो नहीं दिखता है, ठीक है, मतलब जो एक ऐसा लौकिक जगत, ठीक है, एक ऐसा लौकिक जगत, उसी के प्रति वो लोग आस्था रखने लगे, ठीक है, मतलब भगवान के प्रति आस्था रखने लगे। कोई चर्च को अब जो है चर्च पर भरोसा नहीं करे, नहीं किए वो लोग, ठीक है, नहीं कर, न जो है नहीं करने लगे, ठीक है, और मानव के विकास के बारे में सोचने लगे और रूढ़िवादिता की जगह अब तर्क को महत्व देने लगे, ठीक है। मतलब रूढ़िवादी पहले जो, पर रूढ़िवादी का मतलब होता क्या है, देखिए एक एक लाइन में समझिए कि जो प्राचीन काल से चलते आ रहा है, ठीक है, जो पहले के समय से चलते आ रहा है वही फिर आगे आने वाला समय में जो लोग करते हैं। जैसे आ, पहले के लोग जो है मंदिर वगैरह की पूजा बहुत ज़्यादा करते हैं, ठीक है, तो उनके जो आगे आने वाले पीढ़ी हुए, ठीक है, वो लोग भी मंदिर की ज़्यादा पूजा करते हैं, ठीक है। मान लीजिए कि एग्जाम्पल बता रहा हूँ कि एक मान लीजिए आपके ये परदादा जी थे, ठीक है, परदा परदादा जी हैं, और ये जो है आ, एक मतलब क्या कहें, एक मंदिर बनवाए, ठीक है, एक मंदिर बनवाए, और आ, आप उनके जो पुत्र हुए, ठीक है, उनके जो पुत्र हुए वो इस मंदिर में जो है आ, मतलब इस मंदिर के प्रति आस्था रखते थे, ठीक है, इस मंदिर के प्रति जो है आ, आस्था रखते थे, विश्वास रखते थे, ठीक है। फिर आप हुए, ठीक है, फिर आप हुए या आपके पिताजी हुए, तो ये भी इस मंदिर के प्रति आस्था रखते थे, फिर आप हुए, ठीक है, और आप भी मंदिर के प्रति आस्था रखते हैं। तो ये धीरे धीरे क्या हुआ, एक रूढ़िवादी हो गया, ठीक है, मतलब कि पहले से जो चला आ रहा है वही फिर आप करते हैं, तो उसी को कहते हैं रूढ़िवादिता, ठीक है, या रूढ़िवाद। तो धीरे धीरे जो है रूढ़िवाद के जगह अब तर्क आने लगा, ठीक है, तर्क आने लगा कि अब हम क्यों इस पर विश्वास रखें, ये कैसे हुआ, ठीक है। तो ये सभी जो है प्रश्न उठने लगे। तो इसी के चलते एक नव चेतना का विकास होगा हुआ, एक नया सोच का विकास हुआ, उसी को कहा गया पुनर्जागरण।
ठीक है, मतलब पुनर्जागरण का मतलब है कि फिर से जागना, है ना, फिर से जागना। फिर से जागने का मतलब ये नहीं है कि आज रात को सो गए और कल फिर से जाग गए, नहीं, इसका मतलब है कि मानव के विचारों का जागना, ठीक है, मानव में नया सोच उत्पन्न होना जिससे उनका विकास हो, उसी को कहा गया पुनर्जागरण। ठीक है, आप समझ गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। पुनर्जागरण यूरोप के इतिहास की कोई आकस्मिक घटना नहीं थी, यह पिछली कई शताब्दियों का परिणाम था। पुनर्जागरण से पहले भी कम से कम दो आंदोलन हुए थे। ठीक है, पहला हुआ था कैरोलिंगियन पुनर्जागरण जो नौवीं शताब्दी में हुआ था, तथा दूसरा हुआ था बारहवीं शताब्दी का आंदोलन। ठीक है, जिसमें मानववादी विचारों का विकास हुआ और उत्तर मध्यकाल में अर्धनिद्रा से उठने के लगातार प्रयास हो रहे थे। तो ये जो पुनर्जागरण है वो कोई एक समय में तुरंत नहीं हो गया, ठीक है, उसके लिए दशकों पहले से ही इसकी जो है शुरुआत हो चुकी थी। ठीक है, दो आंदोलन भी हो चुके थे, कैरोलिंगियन पुनर्जागरण और एक बारहवीं शताब्दी का आंदोलन। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब पुनर्जागरण का अर्थ क्या होता है, तो ये तो मैंने बता ही दिया है, लेकिन मैं आपको फिर से एक बार बता देता हूँ। देखिए, पुनर्जागरण के लिए यूरोप में प्रयुक्त शब्द है Renaissance. ठीक है, Renaissance, ये यूरोप का शब्द है Renaissance. और फ्रेंच भाषा का, सॉरी, ये फ्रेंच भाषा का शब्द है। ठीक है, ये यूरोप में प्रसिद्ध है लेकिन फ्रेंच भाषा का शब्द है। ठीक है, फ्रेंच भाषा का शब्द है। और इस शब्द का प्रथम प्रयोग इटली के वैसारी ने सोलहवीं शताब्दी में स्थापत्य तथा मूर्तिकला में आए क्रांतिकारी परिवर्तनों के लिए किया था। इसके पश्चात अठारहवीं शताब्दी में फ्रांसीसी विद्वान दिदरो ने भी कला और साहित्य के नव सृजन हेतु Renaissance शब्द का प्रयोग किया। तो इस शब्द का प्रयोग जो है वैसारी ने किया था स्थापत्य और मूर्तिकला में, और दिदरो ने किया कला और साहित्य में। ठीक है, तो ये Renaissance शब्द से बना है पुनर्जागरण, और ये Renaissance शब्द जो है फ्रेंच भाषा का शब्द है जो यूरोप में काफ़ी प्रसिद्ध था। चलिए पुनर्जागरण की परिभाषा भी जान लेते हैं, क्योंकि आप समझ तो लीजिएगा लेकिन बाई चांस कभी परिभाषा लिखने को आ जाए एग्जाम वगैरह में तो आप नहीं लिख पाइएगा। ठीक है, मतलब जो है एक मतलब आ, क्या कहें, प्रभावी परिभाषा आपको नहीं मिल पाएगा। ठीक है, इसलिए मैं बता देता हूँ हर एक वीडियो में।
कि उसकी परिभाषा क्या होगी, ठीक है। तो पुनर्जागरण एक ऐसा भौतिक एवं उदार सांस्कृतिक आंदोलन था, ठीक है। पुनर्जागरण एक ऐसा भौतिक एवं उदार सांस्कृतिक आंदोलन था जिसमें मनुष्य मध्यकालीन बंधनों से मुक्त होकर स्वतंत्र चिंतन की ओर अग्रसर हुआ। मतलब मानव जो है वो विशेष जो बंधनों से मुक्त होकर, ठीक है, मतलब रूढ़िवाद से मुक्त होकर एक स्वतंत्र चिंतन की ओर, ठीक है। स्वतंत्र चिंतन का मतलब होता है कि स्वतंत्र रूप से सोचना, ठीक है, आप कुछ भी सोच सकते हैं। मानव जीवन के विभिन्न पहलुओं का उन्नयन, ठीक है, यानी मानव जीवन के विभिन्न पहलुओं का उन्नयन यानी अपग्रेड, अपग्रेडेशन आरंभ हुआ, जिससे उस युग की कला, साहित्य, दर्शन और विज्ञान आदि सभी क्षेत्रों में चहुमुखी प्रगति हुई। ठीक है, चर्च लोग जब थे, चर्च जब था, पोप लोग थे, तो वो लोग इन लोगों का फ़ायदा बहुत उठाते थे, क्योंकि ये लोग अंधा विश्वास करते थे चर्च पर। ठीक है, उस समय लोग अंधा विश्वास करते थे चर्च पर, जो पोप कह दिया वही होगा, ठीक है, और जो कह दिया वही होगा, जो कह दिया वही मानना है, ठीक है, जो कह दिया वही करना है। तो इस तरह से होता था पहले, लेकिन धीरे धीरे लोग बदलने लगे थे, ठीक है। और ये बदलने लगे थे ये कब से कब तक, तो पुनर्जागरण का समय जो है मैंने बता दिया है कि चौदहवीं से सोलहवीं शताब्दी तक, ठीक है, चौदहवीं से सोलहवीं, अगर ईस्वी में देखें तो तेरह सौ पचास ईस्वी से लेकर पंद्रह सौ पचास ईस्वी के बीच, ठीक है, पुनर्जागरण का काल समय माना जाता है। ठीक है, पुनर्जागरण का समय जो है तेरह सौ पचास ईस्वी से पंद्रह सौ पचास ईस्वी के बीच माना जाता है। ठीक है, मतलब इतिहासकारों का ऐसा मानना है। अच्छा, पुनर्जागरण की शुरुआत कैसे हुई भाई? देखिए, पुनर्जागरण की जो नवीन विचारधारा की शुरुआत जो है वो इटली से हुई थी। ठीक है, इटली से हुआ था। और इटली से पुनर्जागरण के प्रारंभ होने के निम्नलिखित कारण थे। इटली में भी पुनर्जागरण प्रारंभ होने के कौन-कौन से कारण थे? देखिए, इटली विदेशी व्यापार का प्रमुख केंद्र था। विदेशी व्यापार का प्रमुख केंद्र था, मतलब विदेश के लोग यहाँ पर आकर के व्यापार करते थे। ठीक है, और उस समय उस समय इटली में लोग चर्च पर ज़्यादा भरोसा करते थे और उसी समय जो है विदेश के लोग आ कर के यहाँ पर व्यापार करते थे, ठीक है, और यहाँ के लोग जाते थे विदेश व्यापार करने, ठीक है। तो इटली जो था विदेशी व्यापार का केंद्र था, मतलब लोग यहाँ पर व्यापार करते थे दूसरे देश के लोग। तब दूसरे देश के लोग यहाँ पर आते थे तो यहाँ के लोग देखते कि भाई ये लोग तो हम लोग जितना चर्च पर ज़्यादा भरोसा करते हैं उतना तो ये लोग करते ही नहीं है, ये लोग अपने हिसाब से काम करते हैं, ठीक है। इटली के लोग जब देखते वो लोग को, विदेश के लोगों को, कि अरे ये लोग तो दूसरे जो है दिमाग के लोग हैं, ये लोग जो है अपने हिसाब से काम करते हैं, ठीक है, अपने से सोच कर काम करते हैं, और एक हम लोग हैं जो चर्च जो कहता है, पोप जो कहता है वो हमें करना होता है। तो ऐसा हो, आ, हुआ और धीरे धीरे लोग जो है यहाँ के लोग बदलने लगे, ठीक है, धीरे धीरे इटली के लोग बदलने लगे, ठीक है, विदेशों को देख करके या विदेश में जब ये लोग जाते तो वहाँ के लोगों को देख करके, ठीक है, वहाँ के लोगों के सोच को देख करके ये लोग बदलने लगे धीरे धीरे, और यहीं से शुरुआत हुआ punarjagran का, ठीक है। अच्छा चलिए आगे बात करते हैं फिर हम लोग कि समृद्ध मध्यम वर्ग का उदय। तो जो मध्यम वर्ग जो थे, मध्यम वर्ग वाले जो लोग थे, उनका धीरे धीरे विकास हुआ। तो वो लोग धीरे धीरे चर्च को मानने से इनकार कर दिए, ठीक है। धीरे धीरे वो लोग चर्च को अब ज़्यादा महत्व नहीं देते, जिसके चलते punarjagran का बढ़ावा मिला। फिर है समृद्ध नगरों की स्थापना, फिर है पूर्व की समृद्ध संस्कृति से संपर्क, फिर है कुस्तुनतुनिया का पतन और शिक्षा के स्वरूप में परिवर्तन। शिक्षा के विचारों को धीरे धीरे बदला गया, ठीक है। पहले ज़्यादा रूढ़िवाद के बारे में पढ़ाया जाता था, ठीक है, रूढ़िवाद के बारे में बताया जाता था शिक्षा में, मतलब स्कूल वगैरह में, ठीक है। लेकिन अब धीरे धीरे नए नए चीज़ों के बारे में बताया जाने लगा। punarjagran का कारण क्या है भाई, देखिए अब समझते हैं यहीं से कि कारण क्या था punarjagran का। देखिए मेन कारण है धर्म युद्ध, ठीक है। मेन कारण की बात करें जो क्रांति ला दिया punarjagran में, वो था धर्म युद्ध, ठीक है।
देखिए, धर्म युद्ध ईसाइयों और मुस्लिमों के बीच ग्यारहवीं सदी से तेरहवीं सदी के मध्य पवित्र तीर्थ स्थल जेरूसलम को लेकर होने वाले युद्धों को क्रूसेड कहा गया। इन युद्धों में भाग लेने वाले यूरोपीय लोगों ने पूर्व की उच्च सभ्यता और संस्कृति को नज़दीक से देखा, जिससे उन लोगों के मस्तिष्क पर से चर्च का प्रभाव कम हुआ और उनमें नवीन चेतना का प्रसार हुआ। जब ईसाई और मुस्लिम के बीच में युद्ध हुआ, ठीक है, तो युद्ध होने के बाद जो है वो उन लोगों को पता चला, ठीक है, ये ईसाई और मुस्लिम लोगों को पता चला कि ये चर्च तो पहले था ही नहीं, ठीक है, ये चर्च तो पहले था ही नहीं, ये चर्च लोग हमको बेवकूफ़ बना रहे हैं, ठीक है, ये चर्च लोग हमको बेवकूफ़ बना रहे हैं, ये हम पर व्यर्थ में जो है आ, वो क्या कहें कि हम पर जो है राजनीति चला रहे हैं, ठीक है, हम व्यर्थ चर्च पर जो है बिना वजह के आस्था रखे हुए हैं, ठीक है। तो इस तरह से धीरे धीरे जो है इनका नया विचार उत्पन्न हुआ इनके मस्तिष्क में, और ये इनका जो है विश्वास धीरे धीरे चर्च के ऊपर से हटने लगा। फिर है व्यापारिक समृद्धि। लोग व्यापार में धीरे धीरे समृद्ध होने लगे, ठीक है, विकास करने लगे लोग व्यापार में, बिजनेस में लोग विकास करने लगे। तो क्रूसेड के बाद, मतलब धर्म युद्ध के बाद, यूरोप के पूर्वी देशों के साथ व्यापारिक संबंध स्थापित हुए, जिससे यूरोप में एक नए वर्ग, ठीक है, यानी मध्यम वर्ग का उदय हुआ और साथ ही कई नए नगर भी अस्तित्व में आए। तो धीरे धीरे जो है व्यापारिक समृद्धि हुआ, व्यापार में लोगों को बढ़ावा मिला और लोग जो थे एक नए नगर की जो है निर्माण करने लगे, ठीक है, एक नए वर्ग का निर्माण करने लगे, जिसे कहा गया मध्यम वर्ग, ठीक है। ये लोग धीरे धीरे विकसित होने लगे। तो जो लोग जब विकसित ज़्यादा हो जाते हैं, जैसे लोगों के पास ज़्यादा पैसा वगैरह हो जाता है, तो ज़्यादा भरोसा नहीं करते हैं ये आस्था वगैरह पर, रूढ़िवाद वगैरह पर, ठीक है। तो इसी तरह से व्यापार में लोग धीरे धीरे आगे बढ़ने लगे, तो इधर धीरे धीरे इनका आस्था वगैरह सब धीरे धीरे ख़त्म होने लगा, ठीक है, चर्च पर से भरोसा ख़त्म होने लगा। और कुस्तुनतुनिया का पतन भी था एक महत्वपूर्ण कारण कि चौदह सौ तिरपन ईस्वी में ऑटोमन साम्राज्य ने पूर्वी रोमन बाइजेंटाइन साम्राज्य की राजधानी कुस्तुनतुनिया पर अधिकार कर लिया और इस कारण यूरोप का पूर्वी देशों के साथ होने वाला व्यापारिक स्थल मार्ग बंद हो गया। अब यूरोपवासियों ने नए वैकल्पिक मार्गों की खोज शुरू कर दी।
और साथ ही कुस्तुनतुनिया से यूनानी विद्वान यूरोप पहुंचने लगे और अपने साथ प्राचीन रोम और यूनान का ज्ञान विज्ञान अपने साथ लाए। तो जब कुस्तुनतुनिया का पतन हुआ तो उसमें लोग जो है बहुत आए, ठीक है, बहुत लोग आए वहाँ पर यूरोप में, और वो धीरे धीरे अपने साथ बहुत सारे विज्ञान और बहुत सारे यूनान का ज्ञान अपने पास जो है अपने साथ लेते आए और यहाँ पर लोगों को बताने लगे। तो लोगों को धीरे धीरे जो है चर्च पर से भरोसा उठने लगा। फिर है कागजात और मुद्रण यंत्र का आविष्कार। पंद्रहवीं सदी के मध्य में जर्मनी के गुटेनबर्ग ने एक टाइप मशीन बना दी, ठीक है, एक टाइप मशीन बना दिया गुटेनबर्ग ने। और 1477 ईस्वी में कैक्सटन ने ब्रिटेन में एक छापा खाने की शुरुआत की, ठीक है, एक छापा खाना बना दिया गया। छापा खाना का मतलब वो नहीं छापा खाना, दूसरा छापा खाना नहीं, ये छापे खाना का मतलब हुआ जो पुस्तक छापने वाला जगह, ठीक है, पुस्तक छापने वाला जगह, तो उसी को कहा गया छापा खाना, ठीक है, पुस्तक पुस्तक छापने वाला जगह, तो पुस्तक छापने वाले जगह को छापा खाना कहा गया, ठीक है, छापा खाना कहा जाता था। तो कुछ भी चीज़ें होता तो वो छाप देते थे और लोगों लोग जो है खरीद कर उसको पढ़ते थे। तो इस तरह से लोग जो है साहित्य का मतलब रोमन और यूनानी साहित्य का धीरे धीरे प्रचार प्रसार होने लगा। लोग जो है छाप करके उसको और जो है लोगों तक पहुंचाने लगे, तो लोग पढ़ते थे उसके बारे में, ठीक है, रोमन और यूनानी साहित्य के बारे में पढ़ते थे। तो उनको पता चला कि हम तो जो चर्च को मानते हैं वो व्यर्थ में मानते हैं, ठीक है, बिना मतलब का चर्च को अधिकार वगैरह दिए हुए हैं, चर्च के प्रति आस्था रखते हैं, ठीक है, तो हमें अब धीरे धीरे विकास करना होगा। तो इस प्रकार इस प्रसार ने यूरोपवासियों को बेकन के कथन सत्य सत्ता की नहीं वरन समय की पुत्री है की शिक्षा दी, ठीक है, तो ये था। अच्छा, एक और है मानववाद का विकास। एक और कारण क्या है? मानववाद का विकास। देखिए, अब लोगों के चिंतन का केंद्र बिंदु मनुष्य बन गया था। अब जो लोग भी सोचते थे वो मनुष्य के भलाई के बारे में सोचते थे, ठीक है, न कि कोई चर्च के बारे में, न कोई जो है और के बारे में, ठीक है। तो मेन जो है अपने आप के विकास के बारे में लोग सोचते थे अब, अर्थात अब मनुष्य की दिलचस्पी ईश्वर में न होकर मनुष्य में हो गई थी, ठीक है। तो ईश्वर को लोग धीरे धीरे अब नहीं मानते थे, तो जिसके चलते जो है लोग विकास करने लगे और विकास करने के साथ साथ जो लोग हैं वो धीरे धीरे मतलब चर्च को भूल गए, ठीक है, चर्च को नहीं मानते थे वो लोग। चलिए और आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि पुनर्जागरण की विशेषताएं क्या थी, ठीक है। तो पुनर्जागरण में होता क्या है, देखिए तर्क पर बल दिया जाता है, ठीक है, तर्क पर बल दिया जाता है। मतलब प्राचीन लोग से मानते आ रहे थे कि नहीं चर्च में भगवान होते हैं, ठीक है, जो हम करते हैं वो भगवान देखते हैं, जो करते हैं भगवान की इच्छा से करते हैं। तो धीरे धीरे लोगों के बीच में तर्क आने लगा पुनर्जागरण के अंतर्गत, ठीक है। पुनर्जागरण जब हुआ तो धीरे धीरे लोगों के मन में तर्क आने लगा कि हम यहाँ जीते हैं तो भगवान वहाँ क्यों, ठीक है, मतलब भगवान की पूजा हम क्यों करें, ठीक है, भगवान हमारे लिए क्या करते हैं, ठीक है, हमें अपने बारे में सोचना चाहिए। तो इस तरह से लोगों के बीच जो है धीरे धीरे क्यों, कैसे, ये सभी सवाल उत्पन्न होने लगे। तो ये विशेषताएं थी पुनर्जागरण की। फिर है प्रयोग पर बल, अर्थात विचारों की पुष्टि के लिए प्रयोग का महत्व बढ़ा। अब किसी के विचार जो थे साबित करने होते थे तो वो प्रयोग करता था, है ना। मतलब कोई अगर विचार देता तो लोग कहते कि अपने विचारों को साबित करो, ठीक है, अपने विचारों को साबित करो कि हाँ ये सही है, ऐसा हो सकता है। और जब लोग चर्च को मानते थे पहले तो पोप जो कहता था वही सब मानते थे, ठीक है, उस पर कोई भी एक भी सवाल नहीं उठता था, ठीक है, कि हम क्यों माने, हम किस लिए माने, ठीक है। लेकिन जब पुनर्जागरण होने लगा तो उस समय लोग जो थे वो कोई भी विचार देता, कोई भी विचार देता, कोई लोग विचार देते अगर, तो पहले लोग सवाल उठाते कि अपने विचारों की पुष्टि करो पहले, ठीक है, अपने विचारों को जो है आ, समझाओ, अपने विचारों को साबित करो कि हाँ ये सही है, ये करने से ये होगा, ठीक है। अब देखिए मानववाद का समर्थन हुआ, मतलब मानव के भलाई के बारे में, ठीक है, सब लोग सोचने लगे। सहज सौंदर्य की उपासना हुई और फिर नवीन भौगोलिक खोज हुआ, ठीक है, नए नए भौगोलिक खोज हुए और प्रादेशिक भाषाओं और लौकिक साहित्य का विकास हुआ। प्रादेशिक भाषाओं और लौकिक साहित्य का विकास होने लगा धीरे धीरे। तो ये थी पुनर्जागरण की विशेषताएं। और मिलते हैं अगले वीडियो में। उम्मीद है आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा, और अगर समझ में आ गया है तो ये वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। ऐसे ही वीडियोज़ के साथ मिलेंगे हम लोग नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।